हेलो गाइज़ कैसे हो? आशा करता हूँ सब मस्त और स्वस्थ हो गए। तो आज हम गंगा किनारे आए हैं तट पे, माता जी की आत्माओं की शांति के लिए, हवन कराने के लिए। सोचा क्यों ना एक ब्लॉग बनाया जाए। तो आप देख रहे हो गेहूँ की एकदम हरी भरी फ़सल है और ये हमारे गाँव से कुछ कुछ ही दूरी पे है। पीछे आप देख सकते हो हमारी बाइकें भी खड़ी हैं, आ रही हैं कैमरे में। और ये गंगा किनारा है, जिसमें हम खूब लोग <clears throat> कभी आते थे नहाने के लिए, आपको दिख रहा है। और बहुत मौज मस्ती करते थे। पीछे ये पत्थर भी है पहाड़ी जैसे। तो यहाँ पे हम लोग भी छोटे छोटे थे, अभी भी आते हैं तो बड़े फ़ोटो खिंचवाते हैं, बड़ा अच्छा लगता है यहाँ पे। तो गाइस देख सकते हो आप, पूरा एकदम ये सरसों है, एकदम कितना प्यारा व्यू आ रहा है पीछे का, मैं आपको दिखा रहा हूँ। एकदम लाजवाब पीछे पेड़ है। तो गाँव मेरा एक ऐसी जगह पे है कि माँ गंगा का तट भी हमें अक्सर मिल जाता है और यहाँ पे नहाने के लिए, स्नान करने के लिए भी हमें कहीं ज़्यादा दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल गाँव से कुछ ही दूरी पे है। और आप देख सकते हो, मैं भी फ़िलहाल माँ गंगा के तट मेरे पीछे देख रहे हो ना पत्थर, ये कोई फैशन या कोई पहाड़ी के लिए नहीं है।
ये जो आप
ये बरसात के टाइम में यहाँ पे पानी ना बहुत ज़्यादा हो जाता है माँ गंगा में। तो गाँव की सेफ्टी के लिए ये हमने पत्थर लगाया गवर्नमेंट ने कि ताकि इससे पानी का जो स्तर है वो थोड़ा कम रहे और ये सपोर्ट में है। तो आप देख सकते हो बड़ा अच्छा लगा हुआ है पीछे का। बरसात के टाइम में कुछ घास भी हरी भरी हो जाती है और पानी भी बहुत का स्तर जो है वो ऊँचा हो जाता है। तो बहुत अच्छा लगता है। और अभी ऐसी जैसी कई जगह स्टॉप हैं पानी के रोकने के लिए, जिससे कि पानी को आगे ना पहुँच पाए, क्योंकि फ़सल भी नष्ट हो जाती है और गाँव के लोग भी परेशान हो जाएँगे। तो उसके लिए सेफ्टी के लिए ये लगाया हुआ है। इसलिए देख सकते हो आप कितना अच्छा लग रहा है आप मेरे पीछे। बहुत अच्छा लग रहा है। तो आइए आप सब भी और इन्जॉय करिए माँ गंगा के यहाँ स्नान करें और यहाँ पे व्यू का मज़ा आप सामने देख सकते हो माँ की शांति के लिए हवन कर रहे हैं। मेरे परिवार के सभी लोग हैं जो माँ गंगा पे हैं, के तट पे हैं। सब लोग बैठे हुए हैं और हवन हम लोग आ गए घर पे और ये आप देख सकते हो हमारा ये घर पे काम चल रहा है ऊपर दो मंजिले पे।
करा रहे हैं।
ऊपर मकान बन रहा है तो अभी काम रुका हुआ है। तो आज मिस्त्री नहीं आए हैं क्योंकि घर में प्रोग्राम था, एक अंकल की शादी थी, लेकिन हमारे अंकल की शादी भी नहीं देख पाई दादी माँ हमारी, और उनसे पहले ही दुनिया को अलविदा कह के चली गई। फिर आज उन्हीं की आत्माओं की शांति के लिए हमने एक हवन कराया और हवन करा के हम अभी घर आए। देख सकते हो गाइस आप इस तरीके से ये हमारा गाँव में पूरा एकदम लाजवाब।